Hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पेंसिल शेडिंग के बारे में, पेंसिल के ग्रेड्स के बारे में कि किस तरह से बिगिनर्स को शेडिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो शेडिंग के बारे में मैं कंप्लीट बताऊंगा, बिल्कुल Basic Of Shading, कि अगर आप बिगिनर हैं तो आपको किस तरह से प्रैक्टिस करनी चाहिए। अगर आप इस तरह से प्रैक्टिस करोगे तो डेफिनेटली आपकी शेडिंग इंप्रूव हो जाएगी स्टार्टिंग से ही। बट अगर आप ये प्रैक्टिस नहीं करोगे, सीधा ऑब्जेक्ट्स में शेडिंग करोगे ना, तो उसमें आपसे अच्छे से नहीं हो पाएगी। और मेरे साथ पीयूष भी है, तो पीयूष को भी मैं बताऊंगा और एक गलती करेगा तो बताऊंगा कि क्या आपको नहीं करना है, किस तरह से पेंसिल को नहीं पकड़ना है और किस तरह से शेडिंग नहीं करनी है। बाकी पहले मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आपको करना है और कौन सी पेंसिल का मैं यूज़ करूँगा। और आप लोगों को बताने के लिए मैं पेंसिल्स का यूज़ करूँगा स्टैडलर की, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की होती हैं। तो सिक्स ग्रेड्स की हैं, आप कोई भी नॉर्मल यूज़ कर सकते हैं। मैं ये इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसकी ग्रेड्स काफ़ी सही होती हैं, तो आपको ग्रेड्स का चल जाएगा पता। बाकी आपके पास कोई नॉर्मल है तो आप उससे भी कर सकते हैं।
सो ये बॉक्स है मेरे पास स्टेडलर की पेंसिल्स का, जिसके अंदर सिक्स पेंसिल्स हैं, एच बी से लेके एट बी तक सिक्स ग्रेड्स की। तो ये अच्छी क्वालिटी की पेंसिल्स हैं, तो आपको ग्रेड्स के बारे में अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये एच बी से लेके एट बी तक हैं। एच बी लाइट होती है, एट बी डार्क होती है, जो कि आपको दिख रहा होगा आगे से काफ़ी मोटा सा है, तो ये काफ़ी सॉफ्ट होती है। और एच बी काफ़ी हार्ड होती है। तो जितनी ज़्यादा ग्रेड्स बढ़ेंगी उतनी ज़्यादा सॉफ्ट पेंसिल होगी। तो एट बी से ऊपर भी आती है, नाइन बी, टेन बी। तो ये मेरे पास हाई यूनी की टेन बी भी है। बट अगर आप बिगिनर हैं तो आपके पास ये सिक्स ग्रेड्स भी हैं, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो, एक बार मैं इन सबको शार्प कर लेता हूँ, फिर शेड करते हैं। सो, मैंने बिल्कुल शार्प पॉइंट तो कर लिया देखो सभी पेंसिल्स का। अब मैं आपको बताता हूँ शेडिंग करने से पहले आपको पेंसिल को पकड़ना किस तरह से शेड करने के लिए। पेंसिल को आपने पकड़ना है कुछ इतने पीछे से, बिल्कुल आगे से मत पकड़ना, या फिर थोड़े पीछे, थोड़ा ज़्यादा पीछे से, इतने पीछे से पकड़ोगे तब अच्छे से शेडिंग हो पाएगी, कुछ इस तरह से। देखो बिल्कुल यूनिफॉर्मली शेडिंग हुई है, बीच में बिल्कुल ही पैचेज नहीं आए, ना ही कोई लाइन्स दिख रही हैं। बट अगर हम बिल्कुल आगे से पकड़ के शेडिंग करेंगे तो लाइन्स जैसी हो जाएगी। तो इसमें और इसमें आपको काफ़ी डिफरेंस देखने को मिल रहा होगा। तो इसीलिए पेंसिल को हमेशा इस तरह से पकड़ना और फिर हल्के प्रेशर से इस तरह से शेड करना, प्रेशर ज़्यादा नहीं देना है। तो हमारी शेडिंग कुछ इस तरह की होनी चाहिए। और एक और टिप, पेंसिल को आप जितनी पीछे से पकड़ोगे ना उतनी लाइट आपको शेडिंग मिलेगी। जैसे मैंने अब इतनी पीछे से पकड़ ली, तो अगर अब मैं शेडिंग करूँगा तो और लाइट शेडिंग मिलेगी हमको, प्रेशर कम ही रखना है। तो ये एक मेथड आप यूज़ कर सकते हैं। देखो अब और भी लाइट शेडिंग मिली है। कोई लाइट एरिया आपने शेड करना है तो आप एक ही पेंसिल से कर सकते हैं, पीछे से पकड़ के उसको। अगर इसे थोड़ा डार्क करना है तो थोड़ा आगे से पकड़ लो इस तरह से, फिर शेड कर लो, इससे डार्क शेडिंग मिल जाएगी। बाकी प्रेशर आपको सेम रखना है। और ज़्यादा डार्क करना है तो आपको टू बी का यूज़ करना पड़ेगा, एकदम से प्रेशर का अप्लाई मत करना, टू बी का यूज़ करना, इतनी पीछे से पकड़ो। टू बी एच बी से थोड़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है तो आपको डार्क रिजल्ट देखने को मिलेंगे।
इससे ज़्यादा डार्क करना हो तो फोर बी का यूज़ कर लेना। पेंसिल को इसी तरह से पकड़ना है पीछे से और सिंपली लाइट प्रेशर के साथ में शेडिंग करनी है। जैसे जैसे पेंसिल की ग्रेड बढ़ाते रहोगे डार्कनेस बढ़ती रहेगी, सॉफ्टनेस बढ़ती रहेगी। इससे ज़्यादा डार्क करना है तो सिक्स बी का यूज़ कर लेना। प्रेशर आपको सेम रखना है। इससे ज़्यादा डार्क के लिए सेवन बी है मेरे पास। स्टेडलर में सिक्स बी और सेवन बी में ज़्यादा डिफरेंस नहीं लगता है, तो आपको दिख ही रहा होगा। और एट बी तो काफ़ी छोटी हो गई, सबसे ज़्यादा यूज़ होती है डार्क एरियाज़ में। तो इसमें पेंसिल एक्सटेंडर का यूज़ करूंगा मैं। देखो तो ये है पेंसिल एक्सटेंडर, इससे पेंसिल को होल्ड करने में दिक्कत नहीं आएगी। छोटी से छोटी पेंसिल को देखो इस तरह से पीछे से पकड़ लिया, अब शेड कर सकते हैं। तो ये हो गई एट बी, तो ये सबसे ज़्यादा स्मूथ है इसमें। ग्रेफाइट में क्या होता है ना, जैसे जैसे पेंसिल की ग्रेड बढ़ती है तो जो ग्रेफाइट के पार्टिकल हैं वो बहुत स्मूथ हो जाते हैं, थोड़े बड़े बड़े पार्टिकल हो जाते हैं, डार्क डार्क पार्टिकल्स हो जाते हैं। जैसे कि देखो ये एच बी थी, तो एच बी में छोटे छोटे पार्टिकल्स थे, डार्क भी नहीं थे। बट जो ज़्यादा ग्रेड की है देखो एट बी, इसमें काफ़ी डार्क पार्टिकल्स हैं। तो ये डिफरेंस होता है ग्रेड्स में। सो अब यूज़ करते हैं टेन बी, ये और भी ज़्यादा स्मूथ होगी। सो I hope आपको ग्रेड्स के बारे में चल गया होगा पता, लाइट टू डार्क किस तरह से होते हैं, किस तरह से हमको पेंसिल को पकड़ के शेडिंग करनी है। तो अब बात करते हैं कि प्रैक्टिस किस तरह से करनी है। अगर आप बिगिनर हैं, स्टार्टिंग में आपसे शेडिंग नहीं हो पाती है, तो आप इस तरह से कभी भी शेडिंग नहीं कर पाओगे। आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्रेशर को कंट्रोल करना पड़ेगा, पेंसिल को किस तरह से पकड़ना है वो समझना पड़ेगा, तभी आपसे इस तरह से बिल्कुल यूनिफॉर्मली शेडिंग हो पाएगी। सो ये मैंने कुछ बॉक्सेस बनाए हैं जिसमें हम शेडिंग करेंगे पेंसिल के ग्रेड के हिसाब से, जो कि बिगिनर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। अगर आप इस तरह से प्रैक्टिस करते हो तो सिंपली इस तरह से बॉक्स बना लेना स्केल का यूज़ करके, या फिर फ्री हैंड भी बना सकते हैं। सबसे पहले तो हमको पेंसिल की ग्रेड को समझना है कि हम प्रेशर को कंट्रोल कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। तो मैं एच बी से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो इसमें मैं शेड ही करूँगा एक ही प्रेशर से, तो दो लेयर लगाऊंगा मैं। तो ये हो गई एच बी। अब यूज़ कर रहा हूँ टू बी। आपके पास कोई भी ब्रांड की पेंसिल हो आप इस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं, बट अच्छी क्वालिटी की होगी ना तो ग्रेड्स बिल्कुल सही मिलेंगे आपको। आपको ग्रेड्स में एक्चुअल में डिफरेंस देखने को मिलेगा, बट जो चीप होती है उसमें इतना डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। सो एच बी से टू बी में आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा होगा। शेडिंग मैंने एक ही प्रेशर से की है, तो अब मैं यूज़ करूँगा फोर बी। इस तरह से ना जो भी पेंसिल आप यूज़ कर रहे हो ना, सबसे पहले उसके ग्रेड्स को समझ लो। सो ये हो गई four B, now six B. So ये हो गई six B, now I am using seven B. और शेडिंग आप किसी भी डायरेक्शन में कर सकते हैं, आपको प्रैक्टिस तो सभी डायरेक्शन में ही करनी चाहिए। जिस तरह से देखो यहाँ पे मैं इस तरह से कर रहा हूँ, पहले मैं इस तरह से कर रहा था, अब मैं यहाँ पे इस तरह से कर रहा हूँ। तो वो ऑब्जेक्ट के हिसाब से आपको शेडिंग करनी पड़ेगी। तो आप प्रैक्टिस किसी भी डायरेक्शन में भी कर सकते हैं। सेवन बी में आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिख रहा होगा। Now I am using eight B.
टेन बी भी यूज़ करके दिखा देता हूँ मैं आपको। सो ये एच बी से लेके टेन बी तक कुछ इतनी ग्रेड्स होती हैं और उनसे आप कुछ ऐसी शेडिंग कर सकते हैं। एच बी से बिल्कुल लाइट, टेन बी से बिल्कुल डार्क। तो इसी तरह से आपने प्रैक्टिस करनी है बॉक्स बनाना और इसी तरह से बिल्कुल यूनिफॉर्मली शेडिंग बनाने की कोशिश करना। ये प्रैक्टिस करके आप सीख सकते हैं कि पेंसिल ग्रेड्स कैसे होते हैं, उनसे किस तरह की शेडिंग होती है। ठीक है, अब बात करते हैं कि लाइट डार्क किस तरह से हम प्रैक्टिस करें। जैसे कि मेरे पास ये अभी एच बी पेंसिल है तो मैं बिल्कुल लाइटली शेडिंग करने की कोशिश करता हूँ। इससे जितना ज़्यादा लाइट हो सके उतनी लाइट करूँगा, बिल्कुल पेंसिल को पीछे से पकड़ के। तो ये बिल्कुल लाइटेस्ट है एच बी से। तो अब इसी पेंसिल का यूज़ करके मैं इससे थोड़ा डार्क ग्रेड बनाने की कोशिश करता हूँ। पेंसिल चेंज नहीं कर रहा मैं, बट लेयरिंग चेंज करूँगा, थोड़ा प्रेशर चेंज करूँगा, बट जो शेडिंग है उसमें पैचेज नहीं होने चाहिए, बिल्कुल यूनिफॉर्मली होनी चाहिए। सो ये भी मैंने एच बी से किया, ये भी एच बी से किया। अब और दोबारा इसी पेंसिल का यूज़ करते हैं। तो ये चारों बॉक्सेस में शेडिंग डिफरेंट हुई है। तो ये चार टोन बना दी मैंने ओनली एक ही पेंसिल से। सबसे ज़्यादा लाइट ये है, उसके बाद ये, उसके बाद ये, फिर ये। तो इससे भी ज़्यादा डार्क करने की कोशिश करते हैं। प्रेशर उतना ही रख रहा हूँ बट लेयरिंग बढ़ा रहा हूँ और पेंसिल को ज़्यादा पीछे से नहीं पकड़ रहा। मेरे को तो आदत है तो मेरा हाथ सीधा चल रहा है शेडिंग में, बट आपका इस तरह से नहीं चलेगा। आपको अच्छे से स्लोली करना है, कंट्रोल करना है प्रेशर को। सो ये वाला बॉक्स सबसे ज़्यादा डार्क है, देख सकते हैं आप। तो मैंने टोटल पांच टोन इससे बनाई है। इससे ज़्यादा डार्क नहीं कर सकते, वो तो फिर प्रेशर का अप्लाई करूँगा ना मैं, तो वो उसको शेडिंग नहीं बोलेंगे हम। कुछ इस तरह से, इस तरह से हमको कभी भी शेडिंग नहीं करनी है। शेडिंग हमेशा बिल्कुल लाइट प्रेशर के साथ में ही करनी है, इससे पेपर भी डैमेज हो सकता है और ड्राइंग भी अच्छी नहीं लगेगी। और ये दोनों ऑलमोस्ट सेम ही रिजल्ट है, इसको ब्लेंड वगैरह करेंगे ना तो ऐसा बन जाएगा। तो हमको प्रेशर अप्लाई नहीं करना है। इसको करने में मुझे सबसे ज़्यादा टाइम लगा, सबसे ज़्यादा कम टाइम मुझे इसमें लगा, बिल्कुल लाइट में। सो आपको जितना डार्क करना है, जितने लेयर बढ़ाओगे उतना ज़्यादा टाइम लगेगा आपको। और इस तरह से करोगे तो देखो बीच में पैचेस भी आएंगे इस तरह से, तो इस तरह से कभी मत करना, इसी तरह से शेडिंग करना, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, पेंसिल को पीछे से पकड़ के बिल्कुल लाइटली। सो इसी तरह से आप और ग्रेड्स की पेंसिल का यूज़ करो और एक ही पेंसिल से डिफरेंट डिफरेंट टोन को बनाने की कोशिश करो। जैसे कि मैंने एक ही पेंसिल से इतने सारे बनाए, तो इस तरह से आप टू बी से बनाओ, फोर बी से बनाओ, सिक्स बी से बनाओ, एट बी से बनाओ, ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि कितने प्रेशर पे कितनी शेडिंग होती है, कितनी लाइट शेडिंग होती है, कितनी डार्क शेडिंग होती है। अगर आपको ये आ गया फिर आप शेडिंग बिल्कुल अच्छे से कर पाओगे। ऐसे ही हम डार्क टू लाइट भी कर सकते हैं। तो ये मैं सेवन बी पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ।
ओनली सेवन बी पेंसिल से मैंने इतने सारे टोन्स बना दिए हैं, देखो। तो आप ओनली एक पेंसिल से भी कंप्लीट ड्राइंग बना सकते हैं अगर आपको इस तरह से शेडिंग करनी आती है तो आप डिफरेंट डिफरेंट पेंसिल से इस तरह से प्रैक्टिस करो। ओनली यही है बेसिक पेंसिल शेडिंग का, ग्रेड्स का, किस तरह से लाइट डार्क करना है। एक बार आपको इस तरह से लाइट डार्क करना आ जाए किसी भी ग्रेड की पेंसिल से तो आगे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी शेडिंग में।
जैसा कि मैंने आपको बताया किस तरह से एक ही पेंसिल से डिफरेंट डिफरेंट टोन्स बनानी है, लाइट टू डार्क करनी है या फिर डार्क टू लाइट करना है। स्टार्टिंग में आपसे इस तरह से नहीं बन पाएगा, बिल्कुल यूनिफॉर्मली शेडिंग नहीं हो पाएगी। किस तरह से होगी वो मैं पीयूष को बोलता हूँ शेडिंग करने के लिए, इसको बताता हूँ किस तरह से करनी है और क्या मिस्टेक्स ये करेगा वो देखते हैं। बाकी मैंने इसको बता तो दिया है पहले कि किस तरह से करना है, तो चलो देखते हैं। मैं इसको बॉक्स बना के दे देता हूँ। रेडी?
यस।
तो ले, सबसे पहले एच बी, जैसे मैंने बताया था वैसे पकड़ के इस बॉक्स में शेडिंग करते। ये ले टू बी, मैंने कहा था लाइट प्रेशर के साथ में करनी है
सबसे लाइट है, पेंसिल पकड़ भी नहीं रखी,
और मैंने बोला था पेंसिल को थोड़ी पीछे से पकड़ियो, थोड़ी और पीछे से।
पीछे से ही तो।
ले फोर बी, तो ऐसे बनाने की कोशिश करना। ये भी तो मैंने देखी है, एच बी से किया है मैंने, ये टू बी से किया है, बिल्कुल यूनिफॉर्मली। देख इसमें बिल्कुल बीच में तेरे पैचेस दिख रहे हैं, इसमें नहीं दिख रहे। ध्यान से देखियो, मेरा मैंने पेंसिल को इस तरह से पकड़ा है ना,
ये तो मशीन की तरह चल रहा है,
मशीन तेरे तेरे हाथ भी मशीन की तरह चलेंगे,
ये तो घंटे में एक हो रहा है।
प्रैक्टिस की बात है बस। ये देख सिंपली कुछ इस तरह से करना है, ठीक है। सिक्स बी से अब तू इसी पेंसिल से ये इस वाले बॉक्स में करके दिखा, देख नहीं हो पाई ना सेम। प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है। पेंसिल को कंट्रोल करना सीख, ऐसे पकड़ देख, ऐसे पकड़ के ऐसे ऐसे चला पेंसिल को ऐसे। सो, अगर मैं आपको अब डिफरेंस बताऊं सही और गलत में, तो आपको खुद ही दिख रहा होगा बीच में इसमें काफ़ी पैचेस से दिख रहे हैं, बिल्कुल यूनिफॉर्मली शेडिंग नहीं हुई है। बट जो मैंने किया था देखो एच बी से, मैंने एच बी से इतने सारे ग्रेड्स बना दिए थे, बीच में बिल्कुल भी पैचेस नहीं आए हैं। तो आपने इस तरह से शेडिंग करनी है, इस तरह से प्रैक्टिस करनी है कि आप ये अचीव कर सको। मैंने देखा है बिगिनर्स जो भी बनाते हैं इस तरह से शेडिंग करते हैं पोर्ट्रेट्स में या स्टिल लाइफ में। तो आप सबसे पहले बॉक्सेस बना के इस तरह से बनाने की कोशिश करो, इस तरह शेडिंग करने की कोशिश करो, इस तरह से पेंसिल कहीं पे डार्क कहीं पे लाइट मत करो। ये देखो ये वाला बॉक्स मैंने किया था ओनली सिक्स बी पेंसिल से, इसमें आपको बिल्कुल भी डार्क एरियाज नहीं दिखेंगे, धब्बे नहीं दिखेंगे, बट बाकी सब में दिखेंगे। तो पेंसिल का प्रेशर बिल्कुल अच्छे से कंट्रोल नहीं हो पाया है पीयूष से, बट इन सब में मैंने पेंसिल के प्रेशर को बिल्कुल अच्छे से कंट्रोल किया है। सो, इन सब से क्या समझ में आया है, अगर आप बिगिनर हो तो आपको किस चीज़ की प्रैक्टिस करनी चाहिए। सबसे पहले तो पेंसिल के प्रेशर को कंट्रोल करना सीखो, बीच में पैचेस नहीं दिखने चाहिए इस तरह के, बिल्कुल डार्क डार्क से, बिल्कुल यूनिफॉर्मली शेडिंग होनी चाहिए जैसे मैंने किया था। चाहे कोई भी ग्रेड की पेंसिल हो, सबसे पहले तो इस चीज़ की प्रैक्टिस करो।
इसके बाद लाइट डार्क की प्रैक्टिस करो। किसी बॉक्स में लाइट बनाओ, फिर उससे डार्क, फिर उससे डार्क, फिर उससे डार्क, फिर एकदम से डार्क से लाइट करो, जिस तरह से मैंने आपको बताया। तो आपने बस ये दो चीज़ें प्रैक्टिस करनी है। अगर आपका ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाता है उसके बाद आप ऑब्जेक्ट में, फेस में शेडिंग अच्छे से कर पाओगे। बाकी आने वाले ट्यूटोरियल्स में बता दूंगा मैं आपको। तो I hope ये Shading tutorial आपको पसंद आया होगा। बिल्कुल बेसिक मैंने आपको बताया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर जाना गाइस, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर जाना। मिलते हैं गाइस जल्दी ही नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you so much for watching. So Piyush से कुछ फिलहाल इस तरह की बन पाई है। देखो एच बी से लेके एट बी तक हरकतें नहीं करनी, आराम से खड़ा हो जाओ, मैं भगा दूंगा, मैं भगा दूँ।